हेलो एब्रिवान आज में आप लोगों के लिए लेके आई हूं एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो फर्स ताइब मैंने कुछ नया ट्राइक किया है इन डियुए इस को बनाने में मुझे बहुत मज़ा आया आइम शूर आपको भी ये वीडियो देखने में बहुत अ और कुछ नया आइडिया भी आपको जरू मिलेगा तो वीडियो के न तक जरू देखिएगा वेल्कम बेक टू मोई ट्रेस क्राफ्टी कैसल तो आज के फ़र्स याइवाई को बनाने के लिए मैंने यहां पर यूज किया है इस टाइप का कुछ ऊड़न बीच इसको मैंने परचेस किया था कुछ महीने पहले मैंने एक क्रेट बनाया था और उसके लिए मैंने इसको खरीदा था और थोड़ा से पीसेस बच गया था तो इसको आज में यूज करने वाली हो और अभी इन चारू पीसेस को जॉइन करने के लिए मैंने यहां पर यूज किया है जो लगा दिया है और बिना किसी नेल या स्टेपलर का यूज किये एक फ्रेम यहां पर बन गया है अच्छा है ना यह ट्रिक और अभी मैं यहां पर ले रही हूँ वाल पुटी पेस्ट और इसको थोड़ असा ठीक कंसिस्टेंसी में बनाना है आप देख सकते हैं यह स्पून से नहीं गिर रहा है तो इस टेप केंसिस्टेंसी का इसको होना पड़ेगा अभी इस पेस्ट को मैं इस फ्रेम में जीएगा और साथ में बेल आइकन को हीट करके अल अप्शन को सिलेक करके रखिएगा और अभी मैं यहां पर एक बैंबू स्कीवर को ले रही हूँ और इसी से यहां पर कुछ जब तक यहां पर वाल पुट्टी सूखता है मुझे और थोड़ा सा कुछ यहां पर बनाना पड़ेगा इसके लिए मैंने फेबरिकल मोल्डी क्ले का यूज किया है और अभी इसके ऊपर मैं टेक्चर एड करूँगी जिसके लिए मैंने इस ताइप के चीज को यूज किया ह है और अभी इसको में कट करूँगी और कुछ पैटल के शेप में मैंने कट किया है एकदम परफेक्ली कट नहीं करना है क्यूंकि यहां पर मुझे जो शेप चाहिए वो जो मोजाइक टाइल्स वाला लुक है ना उसको मुझे क्रेट करना है तो इसलिए मैंने इसको कट भी एक बर जब प्ले अच्छे से सूप किया तब इसके ऊपर मैंने डिफरेंट अक्रिलिक कलर से पेंट कर लिया है अभी इस फ्रेम के ऊपर भी पेंट कर लेना है जो ग्रूफ बना था उसको थोड़ा सा मैं हाइलाइट कर रही हूं इसके लिए मैंने बर्न स्यान अक्रिलिक paint के साथ थोड़ असा white color को mix किया है और जो wooden वाला portion है उसमें भी मैंने same color से paint कर लिया तो इसका look थोड़ असा clean हो जाएगा और जो wall putty वाला portion था उसके उपर मैंने white color से paint कर लिया है और यहीं पर मैं आप लोग को बता दू मेरे last कुछ videos में आप लोगों ने इतने प्यारे-प्यारे comments किये थे इसके लिए thank you so much बहुत जादा motivation मिलता है आप लोग का comments से इसी तरह इस channel के साथ अपना support बनाए रखिएगा अच्छा अभी इस DIY का सबसे interesting part है यह जो clay का flower वगड़ा मैंने cut करके रखा था इसको इस frame में लगाना है तो इसके लिए सबसे पहले मैं इसको place करके रख रही हूँ कहां पे इसको लगाना है और उसके बाद glue के मदद से इसको fix कर देंगे उसी जगा में और जब मैं इस video को plan कर रही थी तब मुझे लगा नहीं था इसका result इतना प्याड़ा निकलेगा और अभी ये जो clay अगरा यहां पे लगा लेने के बाद बिलकुल ये mosaic tile का ही बनाया हुआ लग रहा है वैसे तो ये कैसा लग रहा है आप लोग मुझे comment में बताओगे तो चलिए अभी इसको देख लेते हैं कैसे मैं decorate करने वाली हूँ तो सबसे पहले एक nail पे मैंने इहां पे इसको रखा है और इस ताइप का डो mask मैंने last video में बनाया था उसको भी nail के मदद से इहां पे लगाया जा सकता है मैं सिर्फ आइडिया आपको दिखा रही हूँ किस तैप से इसको सजाया जा सकता है एक mirror पे इसमें लगाने से बहुर अच्छा लगेगा अभी मेरे पास है नहीं बाद में कभी मैं लगा दूँगी अभी चलते हैं आज के second DIY के तरफ इसको बनाने के लिए मैंने इहां पे लिया है एक प्लास्टिक का कंटेनर जो disposable वाला आता है वो और इहां पे मैंने वाल पुट्टी का दो बना लिया है इस दो को कैसे बनाना है इसका वीडियो अलड़ी मेरे चैनल पे है उसका लिंक में डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगे अगर आप चाहे तो चेक कर सकते हैं अभी इस कंटेनर को कवर कर लेना है इस वाल पुट्टी से तो आज ना इसके साथ वा यूँँ मुझे जाना था स्कूल बच्चों को लेने के लिए और मैंने घरी देखा नहीं वाल पुट्टी मैंने बना लिया और स्कूल से आके अगर मैं उसको यूज करती ता वाल पुट्टी बढ़बार हो जाता तो मैंने जैसे तैसे कड़के इसको ऐसे लगा के मैं गई हूँ अभी देखते हैं इसके उपर मुझे और एक लियर लगाना पड़ेगा कोई बात नहीं कर लेंगे डिजाइन थोड़ासा मैंने पहले जो सोचा था वो नहीं होगा अभी थोड़ासा अलग मैं करूंगी तो से रोल कर देने से यहां पर एक बढ़िया सा टेक्चर आ गया है और अभी इसको कट कर लूँगी मैं और यह जो दो है इसको थोड़ा सा ठीक रखना है और अभी जो कंटेनर में मैं वाल पुटी लगा के गई थी उसके उपर इसको लगा देंगे जैसे मैं वीडियो में द कुछ बना रही हूं मैं वैसे तो मेरा इनिशियल प्लैनिंग कुछ अलग था इसको बनाने के लिए लेकिन वाल पुटी को मैं अच्छे से ब्लैंड करके जा नहीं पाई जब मैं पहले इसमें लेयर लगाई थी तो इसलिए मुझे कुछ इस तरिप का डिजाइन बनाना प यह फैब्रिक जासा पोशन है उसको मैंने पहले थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर से पेंड किया है और बाकी का पोशन को मैंने बर्स या ना अक्रिडिक पेंड से कलर कर लिया है और जो ये बटन वाला पोजिशन है उसको थोड़ा सा हाइलाइट करने के लिए मैंने यहाँ पे यूस किया है लिटल बर्डी का मैटलिक वैक्स गोल्डन कलर में है ये और बाकी के डिटेलिंग को भी मैंने पेंट करके कर लिया है कम्प्लीट और अभी यह रहा इसका फाइनल लुक तो यह डिया आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट में जरूर बताएगा आपका फिडबेक तो अभी चलते हैं आज का थर्ड डियाइवाई के तरफ इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक चोटो सा प्लास्टिक बाटल में ने थोड़ा सा पानी बर लिया है और इसके ऊपर एक प्लास्टिक शीट को में लगाऊंगी और इसके लिए मासाकिन टेप किसी चै notre यूज़ किया जा सकता है मैंने यह थोड़ा से मासकिन टेप लगा दिया है और एक एक करके इस बॉटल के उपर में चिपकाती जाऊंगे जैसे में वीडियो में दिखा रही हूँ और यहां पे बैंबू स्कीवर से मैं एक होल भी बना दे रही हूँ बाद में इसका जरुरत परेगा इसका स्टैम लगाने के लिए और इस तैप से पैटल का मैंने डो लेयर लगा लिया है और थोड़ा थोड़ा करके इस तैप से इसके पैटल को उपर उठाना है और एक तडिका है जैसे एक फ्लैट सर्फेस में मैंने थोड़ा सा चलकम पाउडर लगा लिया था और इसको उल्टा करके वहाँ पे रख दिया था लेकिन ऐसा करने से ये पेटल पूरा ही उलच जा रहा था वैसा लुप भी मुझे नहीं चाहिए था तो इसलिए फिर से मैंने इसको सिधा करके ही रख दिया और सेम प्रोसेस से मैंने यहाँ पे और दो चोटे-चोटे फ्लावर्स भी बना लिया था लेकिन ये वीडियो में रेकॉर्ड करना ही भूल गई प्रोसेस बिलकुल सेम था लेकिन जो बड़ा-वाला फ्लावर है उसमें जितना मैंने क्ले यूज किया था उतना क्ले में मैंने दो चोटे-चोटे फ्लावर्स बनाया तो इसलिए ये फ्लावर जादा क्यूट बना है यहाँ पर मैं और एक तरीका दिखा रही हूँ मेरे पास इस तरीक का एक कटिंग टूल है तो उसी से मैं एक फ्लावर कट कर रही हूँ क्ले से और सेम प्रोसेस से मैं इसको बोटल के ऊपर रख दूँगी फिर से एक होल पहले बना के रखना है और उसके बाद क्लिए बगरा लगा के और एक फ्लावर यहाँ पर बन जाएगा इसका लुक थोड़ा सा परफेक्ट आया है क्योंकि इसको मैंने कटर से कट किया है इसको मैंने ऑनलाइन पर्चेस किया था इसका लिंक अगर मुझे मिल जाएगा तो डेस्क्रिप्शन बॉक्स में यह दे दूँगी अब इन फ्लावर के लिए कुछ स्टैंप्स बनाने है इसके लिए मैंने यहाँ पे एक मेटल वायर का यूज किया है यह अलूमिनियम का वायर है यह कोई भी हार्ड़े स्टोर में आपको बहुत इसली मिल जाएगा और इसको अलग-अलग लेंग्ट में मैंने कट कर लिया है और अभी जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है हूपर थोड़ सा वायट चॉप पेन लगा लिया है जैसो भी लगाया जा सकता है लेकिन मेंने रो canyon से में चाहँ चला लिया है और उसके बार acrylic пень से इन सभी को कलर कर लिया। और कलर अच्छे से सूख जाने के बाद यहां पर व hypoth को भी लगाना है अभी तक मैने नहीं लग लेकिन मैं तुरंत नहीं लगाती है जैसे मैं हमेशा बताती हूँ दो तीन दीन के बाद ही मैं वर्णिस को एपलाई करती हूँ लेकिन करती जरूर हूँ तो अभी देख लेते हैं मैं इसको सजाओंगी कैसे मेरे पास इस तरका एक प्लांटर है और एक आर्टिफिशियल प् कॉमेंट मिलने से लगता है कि डियावे बनाने का मेहनत सफल हो गया है चलिए आज के लिए इतना ही था मैं आपसे मिलती हूँ एक नए वीडियो में कुछ नए आइडियास के साथ तब तक खुश रहिए अपने अंदर के आर्टिस को काम पे लगाते रहिए और अपना धे साला के लिए की बएबाई